राधे राधे फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। कैसे हैं आप? आशा करती हूँ कि सब ठीक ही होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, प्लीज़ सपोर्ट करें। आज की जो वीडियो है वो भगवान की कान्हा जी की लीला है। पहले मैं इस चीज़ को समझ नहीं पाती थी, लेकिन अब मुझे समझ आया कि जैसे हमारे यहाँ, मैं अब अपनी ही बता रही हूँ, हमारे यहाँ जब त्यौहार होता है तो मैं ठाकुर जी को विशेष तैयार करती हूँ। तो मैं उस दिन तैयार कर रही थी, मैं सबको तैयार कर दिया, लड्डू गोपाल भी तैयार हो गए, लड्डू गोपाल तैयार हो गए, सबको तैयार कर दिया। फिर मैं सुबह जो भोग लगाती हूँ, सर्दियों में मैंने आपको बताया था, वीडियो में डाला भी था, तो मैं रेवड़ी का और उसका ड्राई फ्रूट्स का मिक्स करके लगाती हूँ। उसके बाद खाने का, तो मैंने इनको तैयार किया। फिर उसके बाद मैं खाना बनाने, सब ठाकुर जी को तैयार कर दिया अच्छे से, भोग लगा के आरती। फिर मैंने उसके बाद खाना बनाने लगी। खाना बनाने के बाद घर में जैसे पूजा होती है, घर की जो पूजा होती है, जैसे तीज या दिवाली, उसमें अलग से भी पूजा होती है। तो मैं कहा पूजा होने के बाद इनका भोग लगा दूँगी। तो मैंने कहा थोड़ी देर रुक जाती हैं, तब तक मैं अपनी माला कर लेती हूँ। तो मैंने देख, मैं माला करने बैठ गई, मेरी दो माला हो गई थी, मैं ग्यारह माला करती हूँ। तो जब मेरी दो माला हो गई तो मैं माला ही कर रही थी, तभी मेरे कान में एक आवाज़ आई, तो मैया भूख तो लगा दो, बहुत तेज़ भूख लगी है। मैंने इधर उधर देखा, कोई नहीं था। मैंने कान्हा जी को देखा, फिर मैंने कहा अरे मैंने इनको भोग नहीं लगाया, इसलिए इनको भूख लग रही है और अब ये रह नहीं पा रहे हैं। जैसे मैं माला छोड़ के उठी, मैंने खाना लगाया, तो उनके चेहरे पे इतनी स्माइल थी, इतनी स्माइल थी। तो उनने ये बात मुझसे दो बार कही, मैया भूख लगी है, भोग लगा दो। तो जब उनने ये सब कहा ना मैया, तो बहुत ही बहुत ही अलग शब्द था वो, बहुत ही अलग अद्भुत शब्द था। तो मतलब जो इस चीज़ को वही लोग समझ सकते हैं जो पूजा करते हैं, उनका भाव होता है। तो मेरा जो भाव है, तो जैसे कभी भी कान्हा जी को आ, मैं राधा जी को ज़्यादा प्यार करती हूँ, कान्हा जी को, जैसे कोई भी ठाकुर जी के, तो मैं उनके फेस पे जो भाव होता है मैं उसी से समझ जाती हूँ कि मेरे कान्हा जी मुझसे कुछ कहना चाह रहे हैं। तो जो हमारी पूजा है वो तो भाव की होती है। तो मुझे उस वक्त, मतलब उस दिन, जिस दिन ये बात हुई, उस दिन मुझे लगा कि हाँ मेरे भगवान जी, मेरे गोपाल जी मेरे साथ हैं और वो मेरी पूजा भाव मेरी हर चीज़ स्वीकार कर रहे हैं, वो मुझसे कहते भी हैं। तो ये बात बहुत बहुत ही अलग थी, इसलिए मैंने आपसे शेयर की। मैं पहले इसे तभी शेयर करना चाह रही थी, लेकिन मेरे को टाइम नहीं मिला। तो ये मेरी जो बात है, जो कान्हा जी की लीला है तो ये लीला सिर्फ उन लोगों को ही समझ में आएगी जो कान्हा जी को मानते हैं, भाव, पूजा का भाव समझते हैं और पूजा में उनका भाव है। ये तो आ, हर एक रोज़ दिन अलग अलग लीला करते हैं। तो ये आ, कुछ लोगों को तो ये लगेगा कि ये झूठ है, लेकिन ये झूठ नहीं है। ये कान्हा, मेरे कान्हा जी की लीला है कि मैं उनको भोग के लिए थोड़ा देर हो गई, तो इतनी देर में उनसे रहा नहीं गया। वो बोले पहले मैया मेरा भोग लगाओ। तो मेरे कान्हा जी की लीला मैं आपसे शेयर करना चाह रही थी। तो आप आप भी अपने कान्हा जी से, अगर आपके कान्हा जी भी ऐसी लीला करते हैं तो आप प्लीज़ मुझे मेरे कान्हा जी की लीला आपको कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में बताएँ। ये आप तब मेरे कान्हा जी के दर्शन करो। ये एक छोटी सी लीला थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही थी। Radhe Radhe friends, please comment box में बताएँ और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, प्लीज़ प्लीज़ सपोर्ट करें। राधे राधे।